एक फरवरी को सरकार अंतरिम बजट ही पेश करने जा रही है। तो एक फरवरी को मोदी सरकार अपना आखिरी बजट पेश करेगी और सभी को कुछ ना कुछ उम्मीदें हैं। Zee Business को एक्सक्लूसिव खबर मिली है कि रेलवे को लेकर मोदी सरकार काफी कुछ करने जा रही है। अब रेल बजट अलग से पेश नहीं होता है, फिर भी रेलवे के लिए इस बजट में बहुत कुछ खास हो सकता है। सरकार इस बार रेलवे के लिए तीन चीजों पर फोकस करने वाली है, जो कि सुरक्षा, रफ्तार और बेहतर सुविधाएं हैं। तो जिस तरह से आप देख रहे हैं कि बजट में हर सेक्टर के लिए कुछ ना कुछ तैयारियां की जा रही हैं और हर सेक्टर की बेहतरी के लिए यहाँ पर कुछ ना कुछ तैयारी हो रही है और इसी सूची में रेलवे सेक्टर भी अलग नहीं है। रेलवे सेक्टर को भी खास तौर से यहाँ पर इसमें प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है और तीन बेहतर चीजें हैं जिस पर खास तौर से ख्याल ख्याल रखा जाएगा, जो कि सुरक्षा, रफ्तार और बेहतर सुविधाएं हैं। एक फरवरी को मोदी सरकार अपना आखिरी बजट पेश करने जा रही है और सभी को कुछ ना कुछ उम्मीदें हैं इस बजट से। और रेलवे सेक्टर को क्या उम्मीदें हैं बताने के लिए हमारे साथ समीर दीक्षित जुड़ गए हैं। समीर, बताएं बजट में रेलवे सेक्टर को मद्देनजर रखते हुए क्या कुछ खास किया जा सकता है?
सूत्रों के मुताबिक ये पता चल रहा है कि जो इस बार का रेलवे बजट रहेगा और उसमें तीन बातों पर फोकस रहेगा। पहला है सेफर, फास्टर और बेटर, यानी कि सुरक्षित रेलवे, तेज रेलवे और बेहतर रेलवे, ये मूल मंत्र रहेगा रेलवे बजट का। और यही वजह है कि जो इन तीन पिलर्स पर, यानी कि इन तीन स्तंभों पर आ, सारी बातें रेलवे बजट में वो घूमती हुई नजर आएंगी। सेफर बनाने के लिए यानी कि सुरक्षित बनाने के लिए रेलवे में उच्च तकनीक का इस्तेमाल करने पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। बताया जा रहा है सूत्रों के मुताबिक कि जो ज़्यादा फंड केंद्र की ओर से एलोकेट किया जाएगा, दिया जाएगा रेलवे को, उसका ज़्यादा इस्तेमाल हाई एंड मशीनरी को खरीदने के लिए होगा, ताकि ट्रैक मेंटेनेंस, कोच मेंटेनेंस जैसे जो ज़रूरी काम है उसको बेहतर और आधुनिक तरीके से किया जा सके। दूसरी यात्री के लिहाज से ये अहम होने वाला है कि रेलवे को फास्ट यानी कि तेज बनाने के लिए भी इस बजट में फोकस रहेगा। तमाम ट्रेनों की जो एवरेज स्पीड है उसको बढ़ाने का ऐलान किया जा सकता है। रेलवे ने बीते वर्ष तकरीबन 4000 किलोमीटर ट्रैक का इलेक्ट्रिफिकेशन किया है। इस इलेक्ट्रिफिकेशन किए जाने से रेलवे की जो ट्रेनों की जो एवरेज स्पीड है उसमें इजाफा होना लगभग तय है और उसी का ऐलान आने वाले बजट में किया जा सकता है। यही नहीं, जो हाल में ट्रेन सेट 18 जो रेलवे ने बनाई है और जिसको आने वाले वक्त में चलाने वाली है, उसकी भी संख्या में इजाफा होगा और ट्रेन सेट 18 के जरिए इंडियन रेलवेज में फास्टर मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन का विकल्प मुहैया कराने के लिए उसका ऐलान रेलवे बजट में किया जा सकता है। तीसरा और सबसे अहम यह है कि रेलवे को बेटर यानी कि बेहतर बनाने के लिए भी कई यात्री सुविधाओं का ऐलान आने वाले बजट में किया जा सकता है। जो ज़्यादा हुआ केंद्र से, ज़्यादा फंड मिलेगा केंद्र से, उसका इस्तेमाल रेलवे स्टेशन को पैसेंजर फ्रेंडली बनाने पर किया जाएगा, जिसमें लिफ्ट, एस्केलेटर, वाईफाई जैसी सुविधाएं शामिल हैं।
जी।
तो आने वाला जो रेल बजट है वो तीन चीजों पे फोकस रखेगा, सेफर, फास्टर और बेटर, और ये हमारे सूत्र बता रहे हैं। जी
जी बिल्कुल समीर, तमाम जानकारी के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका शुक्रिया।